नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज मैं आपको बताऊंगा पितृ श्राप के बारे में। आपने पितृ दोष के बारे में बहुत सुना होगा, लेकिन पितृ श्राप क्या होता है, मातृ श्राप क्या होता है, भ्रातृ श्राप क्या होता है, हम लोग अक्सर कंफ्यूज होते हैं कि सूर्य राहु साथ हो तो पितृ दोष बन जाता है। आज आपको समझना बहुत जरूरी है। आज मैं आपको शास्त्रोनुसार, शास्त्र में क्या वर्णन है इसका पितृ श्राप के बारे में या मातृ श्राप के बारे में, उसके बारे में आपको मैं बताऊंगा। तो ज्यादा समय वेस्ट ना करते हुए मैं स्क्रीन शेयर करता हूं ताकि आपको मैं बता सकूं। तो पितृ श्राप के बारे में हम बात करेंगे। इसका वर्णन बृहत पाराशर होरा शास्त्र में बड़ा अच्छे तरीके से दिया हुआ है और जरा सा भी कंफ्यूजन नहीं है, आपको भी जरा सा कंफ्यूजन इसमें नहीं रहेगा, एकदम क्लियर हो जाएगा कि पितृ श्राप किन किन रीजन से बनता है। और इस पितृ श्राप के कारण अनपत्य योग बनता है। अनपत्य योग मीन्स कि संतानहीनता होती है, संतान होने में समस्या होती है, घर में संतान ना हो रही हो, संतानहीनता हो, तो वो इस योग के कारण होती है। इसमें क्या बोलते हैं, कहते हैं पहले श्लोक में कहा है कि सूर्य पंचमेश होकर, सूर्य पंचमेश होकर, पंचम भाव यानी पंचम भाव का स्वामी होकर, पंचम भाव में कौन सी राशि है, पांच नंबर राशि है, तो सूर्य इस भाव का स्वामी होके त्रिकोण में बैठा हो और पाप ग्रह के साथ हो, तो पाप ग्रह के साथ बैठा हुआ है, पाप ग्रह से ग्रस्त हो, राहु से ग्रस्त है, तो ऐसे केस में अनपत्यता होता है। इसको पितृ श्राप मानना चाहिए और इसकी शांति अवश्य करानी चाहिए, तभी इस दोष से मुक्ति मिलती है और संतान का घर में जन्म होता है। दूसरा जो दोष है, पितृ दोष जिसे कहते हैं या पितृ श्राप जिसे कहते हैं, वो कहता है कि बृहस्पति सूर्य की राशि में हो, यानी बृहस्पति बृहस्पति सूर्य की राशि में हो। सूर्य की राशि कौन सी होती है, सिंह, यानी बृहस्पति सिंह राशि में हो और पंचमेश, पंचमेश कौन हुआ इस कुंडली में, शुक्र हुआ, सूर्य के साथ हो, तो पंचमेश सूर्य के साथ हो गया, पंचमेश सूर्य के साथ हो गया वीनस। तथा लगन और पंचम में पाप ग्रह हो, लगन में मंगल हो गया, पंचम में शनि हो गया। सिंपल है। बृहस्पति सूर्य की राशि में हो और पंचमेश सूर्य के साथ हो, पंचमेश सूर्य के साथ हो गया, और लगन और पंचम में दोनों में पाप ग्रह होने चाहिए। लगन में मंगल हो गया, पंचम में शनि हो गया, या हो सकता है कि लगन में राहु हो और पंचम में शनि हो, मतलब कुछ भी हो सकता है। दो पाप ग्रह हैं, पाप ग्रह होना चाहिए। ये हम लोग जानते हैं कि शनि, मंगल, सूर्य, राहु, केतु, ये सब पाप ग्रह हैं। तो अगर ये ऐसे पाप ग्रह हैं, ऐसा योग बनता है, तो ये पितृ श्राप होता है। और ऐसे में समझना चाहिए कि ऐसे जातक के संतानहीनता रहती है, संतान नहीं हो पाती, क्योंकि पितृ श्राप होता है। इसकी शांति करानी बहुत आवश्यक होती है।
तीसरा श्लोक है, मैंने श्लोक यहाँ नहीं लिखे हैं लेकिन मैं आपको उसका अर्थ बता रहा हूं कि दशमेश पंचम में हो। दशमेश कौन बना? शनि। इस कुंडली में टेंथ भाव का स्वामी बना शनि, वो पंचम भाव में है। पंचम भाव का स्वामी दशम भाव में हो, यानी पंचम भाव का स्वामी कौन बना? सूर्य, वो दशम भाव में हो। तथा लग्न और पंचम में पाप ग्रह हो, लगन में मंगल हो, पंचम में राहु हो, तो ऐसे केस में भी अनपत्यता योग होता है और इसकी शांति भी परम आवश्यक है। तो ये ये भी एक योग है। उसके अलावा जो श्लोक है उसमें बताया गया है कि मंगल दशमेश होकर पंचमेश से युत हो। मंगल दशमेश होकर, मंगल दशमेश कैसे है? यहां देखिए आठ नंबर राशि दशम भाव में है, तो मंगल दशमेश होकर पंचमेश से युत हो। पंचमेश कौन बनता है? बुध, इससे युत हो। लगन पंचम और दशम भाव में पाप ग्रह हो। लगन में पाप ग्रह शनि, पंचम में पाप ग्रह सूर्य और दशम में पाप ग्रह राहु। तो ऐसे केस में भी अनपत्यता योग होता है और शांति, इसकी पितृ पितृ श्राप की शांति करना परम आवश्यक है। लग्न पंचम में राहु, रवि, मंगल और शनि हो तथा मृत्यु और व्यय भाव में राहु बृहस्पति हो। ये क्या चीज है? ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि लगन में सूर्य हो, पंचम में मंगल और शनि हो। देखिए इन्होंने कहा है कि लगन पंचम में रवि, मंगल और शनि हो, यानी दोनों भाव में सूर्य, मंगल, शनि होना चाहिए। किसी एक भाव में दो हो, किसी एक भाव में एक हो जाए। हो सकता है कि सूर्य मंगल यहाँ पर हो जाए लगन में और राहु यहाँ, शनि यहाँ रह जाए, तो वो कुछ भी हो सकता है, या सूर्य शनि यहाँ हो और मंगल यहाँ पर हो। कहने का मतलब यह है कि तीन ग्रह जो हमारे हैं, सूर्य, मंगल और शनि, ये तीनों पाप ग्रह हमारे लगन और पंचम में हो तथा मृत्यु भाव में राहु हो, मृत्यु भाव हमारा आठवां भाव होता है, और व्यय भाव में बृहस्पति हो, व्यय भाव हमारा बारहवां होता है, तो भी अनपत्यता योग होती है, जिसका पितृशाप के कारण, जिसका भी निवारण करना अति आवश्यक है। पितृशाप का एक और श्लोक उसके बारे में है, जिसमें कहते हैं कि सूर्य अष्टम भाव में हो, सूर्य अष्टम भाव में चला गया, शनि पुत्र भाव में हो, शनि पुत्र भाव में आ गया, पुत्रेश राहु से युत हो, पुत्रेश कौन बना? सूर्य, वो राहु से युत हुआ और पाप ग्रह से दृष्ट हो, यानी मंगल से दृष्ट हो गया, सात और आठवीं दृष्टि हो गई, तो भी अनपत्यता योग बनता है और संतानहीनता रहती है पितृशाप के कारण। एक श्लोक और है, वो कहता है द्वादशेश लगन में हो। द्वादशेश कौन बना यहाँ पे? बारह नंबर भाग में राशि है, बारह नंबर, तो गुरु बना, तो जुपिटर हमारा लगन में हो, अष्टमेश पुत्र भाव में हो। अष्टमेश कौन बना हमारा? मंगल, वो पुत्र भाव में चला गया। और दशमेश अष्टम में हो, दशमेश कौन बना हमारा? दसम भाव का स्वामी बना हमारा शनि, वो अष्टम भाव में आ गया, तो भी अनपत्यता योग होता है पितृशाप की वजह से, और उसकी भी शांति परम आवश्यक है।
तो ये थे पितृ श्राप के कुछ चीजें। आगे आने वाले वीडियो में आपको मैं मातृ श्राप, भातृ श्राप इनके बारे में बताऊंगा, ताकि आप लोग पितृ दोष क्या होता है इन चीजों से कंफ्यूज ना हो, जो चीज चलती है और उनसे कंफ्यूजन पैदा ना हो। इसके अलावा हम लोग astrology की एडवांस astrology की क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं। जो लोग आप में से इंटरेस्टेड हैं वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं और अपना एडमिशन, अपनी सीट बुक करा सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।